हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस समय मुगलों के वंशज कहाँ हैं और क्या कर रहे हैं। देखिए, मुगलों के अंतिम वंशज बहादुर शाह ज़फ़र थे। मुगल शासक को अंग्रेज़ों ने वर्मा भेज दिया था, यानी कि जो आजकल म्यांमार देश है ना, वहाँ पर भेज दिया था। अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, उसके बाद ज़फ़र को वहाँ पर भेज दिया था और उनके बेटों को शायद फांसी दे दिया गया था। कहा जाता है कि उसी समय उनके दोनों पुत्रों की हत्या भी कर दी गई थी, यानी कि वही फांसी चढ़ा दिया गया था। वहीं कुछ का मानना है कि उसके कई पुत्र थे और उनकी भी कई संतानें थीं। कलकत्ता की सुल्ताना बेगम मुगल वंशज होने का दावा करती हैं। कलकत्ता में एक सुल्ताना बेगम है, वो अपने आप को कहती हैं कि हम मुगल के वंशज हैं। उनका दावा है कि वो बहादुर शाह ज़फ़र के पर पोते के पर पोते की पत्नी है। लेकिन दूसरी तरफ़ एक व्यक्ति और है जो ये दावा करता है कि हम मुगल के वंशज हैं। उनका नाम है मिर्ज़ा याकूब हबीबुद्दीन तुसी। बहादुर शाह की छठवीं पीढ़ी होने का इन्होंने दावा किया है। वह हैदराबाद में रहते हैं इस समय। रिपोर्ट्स के मुताबिक उसे भारत सरकार से आठ हज़ार रुपये की पेंशन मिलती है हर महीने। यह लाल किला समेत सभी मुगल इमारतों पर अपना मालिकाना हक बताते हैं। इसीलिए इनको सरकार पेंशन के तौर पर कुछ पैसे भी देती है।